हेलो एवरीवन, कैसे हो सब? I hope आप लोग सभी बढ़िया होंगे। स्वागत करते हैं आप सबका MP Board Education के यूट्यूब चैनल पर। तो आप लोगों की तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही होगी, हिंदी का पेपर था, काफ़ी अच्छा गया होगा आप लोगों का। ऐसे में एक न्यूज़ निकल के आ रही है शिवराज सिंह चौहान जी की तरफ से। कहा यह जा रहा है कि इस बार बारहवीं की फर्स्ट डिवीज़न पास छात्राओं को स्कूटी का लाभ मिलने वाला है, स्कूटी मिलने वाली है। तो ये न्यूज़ है और आप लोग जान लीजिए इसके इसके बारे में। और मध्य प्रदेश सरकार ने 1 मार्च 2023 को राज्य का बजट पेश किया है। इस बजट में विभिन्न सरकारी योजनाओं की घोषणा की गई है। इसमें फ्री स्कूटी योजना भी शामिल है। एमपी में बारहवीं बोर्ड की परीक्षा में फर्स्ट डिवीज़न से पास होने वाली छात्राओं, कितनी छात्राएं होगी यहाँ पर? 5000 छात्राओं को ई स्कूटी दी जाएगी, इलेक्ट्रिक स्कूटी दी जाएगी। इस योजना के लिए सरकार ने अलग से बजट निकाला है। तो ये न्यूज़ कंफर्म है कि ये होने वाला है, स्कूटी दी जाएगी। 5000 छात्राएं जो कि टॉप करेगी एमपी बोर्ड में, उनको मिला जाएगा। अब ऐसे में जो हमारे छात्र हैं, ठीक है, वो सोच रहे होंगे कि छात्राओं को तो सब कुछ दिया जा रहा है, हमें क्या दिया जा रहा है। तो आप लोगों के लिए दो योजना तो सभी के लिए वैसे कॉमन है। एक आपकी लैपटॉप योजना सभी के लिए कॉमन है। इसके अलावा बात करें टॉप टेन योजना की, तो टॉप टेन जो स्टूडेंट्स डिस्ट्रिक्ट में टॉप करेंगे उन्हें पचास हज़ार रुपये दिए जाएंगे। टॉप टेन स्टूडेंट जो कि डिस्ट्रिक्ट में टॉप करेंगे उन्हें पचास हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इसके अलावा एक और योजना है जो कि सिर्फ बॉयज़ के लिए होती है, जिसको बोलते हैं टीईएस योजना। इसके बारे में एक अलग से वीडियो बनाएंगे। ऐसे स्टूडेंट जो कि आर्मी की तैयारी करते हैं, ठीक है, आर्मी, टेक्निकल आर्मी डिपार्टमेंट में जो जाना चाहते हैं, उनके लिए टीईएस एग्जाम निकाली जाती है। तो ऐसे में क्या इसका क्राइटेरिया है, कितने परसेंट हमें चाहिए होते हैं और कैसे हम लोग बिना एग्जाम दिए डायरेक्ट इंटरव्यू में बैठ सकते हैं, इसके ऊपर हम लोग अलग से बात करेंगे। अभी तक पिछले साल की बात करें तो पिछले साल टीईएस एग्जाम का क्राइटेरिया था 75% का, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में अगर आप लोग 75 से ज़्यादा मार्क्स लेके आते हो, ओके, ओवरऑल बात कर रहे हैं हम लोग, 100 में से 75 लेके आते हो तो आपको टीईएस एग्जाम का फ़ायदा मिलता था। अब ऐसे में क्या होगा इस बार देखना जरूरी रहेगा। जैसे आपकी एग्जाम होगी फिर से फॉर्म निकलेंगे टीईएस के, उस समय हम वीडियो बनाएंगे टीईएस को रिलेटेड। ओके, तो आप लोगों के लिए भी बहुत सारी योजना चलाई जा रही है, बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता है, तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। Thank you.